नवश्कार दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चनल खत्री डेरी फारम पर आपका एक बार फुरसे स्वागत है आज की जो वीडियो है ये मिनडेरी फारम से है और अमित मिनसर आज की वीडियो में ताजी वी याई तीन जो टी वैस बिक्री की लूपलुद करवार है है जुनका एड्रस है वो गाउं जैतसर तहसील विजयनगर जिला स्री गंगानगर राज्य राजिस्थान मॉबाइल नम्बरीन के नीचे वीडियो मेंशन किये गए है जिन पर आप इनसे संपरक कर सकते है वाटस अप के थ्रू या डारेक्ट कोल करके आप इनसे बात कर सकते है और ज्यादा जानकारी इन तीनो बैसों के बारे में आप इनसे ले सकते है या ट्रांसपोर्डेशन के बारे में जो पहले नम्बर पर बैसा आप देख रहे हैं काफ़ी शानदार अडर क्वालिटी के साथ है चारो थनों की बीच में गैप भी काफ़ी अच्छा है और पैरों के अंदर बाहर की लेवटी है खुल आडर है और टाइट लेवटी की है सींग जो आप देखें गोल सींग है सींगों का साइज हलका सा बड़ा है मत्य में आपको छोटा सा फूल सफीद बाल देखने को मिलेंगी निली रावी में क्रोस ब्रीड है बोडर एडिया की बैसे मीडेम हाइट लेंथ की है और दूद इसके नीचे मोके पर 14 लीटर अभी तयार है दो टैम शार टैम कोई वाई मिलकिंग करके देख सकती है आप देखेंगे वो काफी बहतरीन है और हाइट लेंथ इसकी मीडियम है सिंग जो आप देखेंगे गौड सिंग है सिंगों को साइज हलका सा बड़ा है जैसे की बोडर एरिया की जो वैसे होती है उनमें हलका सा सिंग का जो आपको खुल अपन देखने को मिलता है तीसरी ब्यात की ये वैस है बाकी जो भी पशुपालक भाई खरीदते हैं इनके फार्म पर जा करके अच्छे तरीकी से दूद निकाल करके देखें पशुदन का सुभाव देखें थणों की जाच परक करें उसके बाद पशुव आप यहां से खरीद सकते हैं कीमत के अगर बात करें तो बिना किसी किराय के इस बैस की कीमत इनोंने 32,000 पर रखी है इसमें किसी परकार का कोई ट्रांस्पोटेशन उपलब दिया नहीं करवा रहे है अगर ट्रांस्पोटेशन के साथ आप खरीदेंगे 500 गिलोमेटर के एरिये में 5 राजियों में तो इसकी कीमत 77,000 पर रहेगी 77,000 रुपीज कीमत रहेगी विद ट्रांस्पोटेशन जो कीमत बताई जाएगी 3 पशो की वो फिक्स पराईज नहीं है इसमें थोड़ा बहुत मान सम्मान मोल भाव आपको कर दिया जाएगा बाकी जो इनके कोंटेक्ट नमबर है वो नीचे वीडियो में रेगुलर चल रहे है जिन पर आप इनसे संपरक कर सकते है वाटसप के थरू या डारेक्ट कोल करके आप इनसे बात कर सकते है और जादा जानकारी पशुदन के बारे में या ट्रांसपोर्टिशन के बारे में आप इनसे ले सकते है हर समय इनके फार्म पर तकरीबन 10-12 पशुद बिकरी के लोकलब्द रहते है जिसमें की 2-3 आपको गाय देखने को मिलेगी जातर वैसे इनके फार्म पर रहती है बिकरी के लिए बाहर से बिगर कोई पशुपालख खरीदना चाहते है गाय बैसे सिदा किसान के गर से या ने किसी डेरी फार्म से तो बाहर से गुम फिर करके भी गाय बैसे आपको यकलब्द खरवा देंगे और वाजिब rate का पशू आपको इनके फार्म पर हर समय देखने को मिलेगा अच्छी quality का पशू चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएगा उसके कीमत थोड़ी आपको जो है बड़ी हुई देखने को मिलेगी quality के हिसाब से कीमत बढ़ जाती है लेकिन दूद के परपलशे आपको लेनी है तो काफी regional rate की बैसे इनके फार्म पर आपको हर समय बिकरी के लिए उपलब्द मिल जाएगी और आप जो दूसरे नंबर पर जोटी आप देख रहे है ये प्योर निली रविनशल की जोटी है साथ में बच्चा जो मेल काफ है इसके भी प्योर निली रविनशल में है दो से तिन दिन की आज भी आई हूई हो चुकी है जो किसाने डेटेल वताई है और मोके बर 12 लीटर कच्चा दूद खीस बोड़ा इसके नीचे तयार है दूद शम्ता 14-15 लीटर तक रहेगी छोटे गोल सींग है साथ सुतरी जोटी है दूसरे बियात की और निची है जो अटर क्वाल्टी आप देखें काफी बड़ा अटर साइज है थनों की बीच में इस बैस के आपको जो गैप है जो दूरी है थनों की वो थोड़ी कम देखने को मिलेगी मोटे मुठिया मजबूत थन है दोहरा मुठिया थन है जो मुठिया थन होती उससे थोड़ा थनों का साइज बड़ा है दोहरा मुठिया आप कह सकती है और अच्छे दूद वाली वहाई से नीली रावी नशल में है सींग आप देख सकती है एक बिल्कुल रिंग सींग है एक सींग का थोड़ा सा कैप उपर से जो है उतरा हुआ है थोड़ा गैप आपको सींग में देखने को मिलेगा और थन जो देखेंगे मोटे मुठिया थन है थनों की बीचे में गैप थोड़ा कम है दो से तिन दिन की बियाई ये साथ में कटड़ा है दूसरी ब्यात की है और मोके बर 12 लेटर कच्चा दूद अभी किसान ने जो बताया है तयार है आज ही इनके फारम पर ये पोची है और दूद शिमता 14-15 लेटर तक रहेगी कीमत के अगर बात करें तो बिना किसी किराय के 65,000 पिस की कीमत है और 500 किलूमेटर के एरिये में फ्री ट्रांस्पोर्टेशन के साथ या विद ट्रांस्पोर्टेशन के साथ कीमत इसकी 70,000 पि रहेगी दो टैम शार टैम कोई भाई मिलकिंग करके देख सकते है डेरी विफशाई के लिए काफी अच्छी भैस है वाजिब रेट में है और ताजी भी आई है बाकी जो भी पिशुपालक भाई खरीदे अपने अच्छे तरीक के से संतुष्टी करके खरीदे दो टैम शार टैम दूद निकाल करके देखे रहने खाने की सुविदा इनके फारम पर आपको मिल जाएगी इनके फारम पर गैस्ट आउस बनाया हुआ है जो भी पिशुपालक भाई बाहर से आते है और टैम और टैम सुबह पाँच बजे निकाल और शाम कोई पाँच बजे दूद निकाल करके देख सकते हैं इनके फारम पर आपको रहने खाने की सुविदा उपलब्द है आप अच्छे तरीक किसे जाच पर करके पशुप खरी सकते हैं पशुबिन के फारम पर हर समय बिकरी के लिए उपलब्द रहता है बाहर से विगर कोई पुशुपालक खरीजना चाहते हैं तो बाहर से भी गाए बैसे आपको ये विकरी के लिए उपलब्द करवा देंगे और आज की विडियो इन टोटल तीन जोटी बैसे आपको देखने को मिलेगी दूसरे और तीसरे ब्यात की जोटी बैसे हैं वाजिब रेट के साथ हैं अब अंत में जो जोटी आप देखेंगे ये बोर्टर एरिया की सिंग इसमें भी थोड़ा खुला देखने को मिलेगा आपको लेकिन गोल्ड सिंग है अच्छी हाइट लेंद्स की है टाइट लेवटी की है साथ में जो बच्चा हो मेल काफ है कटडे को इसने जनम दिया है एक हफसे की आज ब्याई हो चुकी है ये भी लंबाई इसमें आप देख सकते काफी अच्छी लंबाई है और टाइट लेवटी की है चारो थन दूर दूर है मुठिया थन थन थनों की बीच में गैप इस जो उटी है काफी अच्छा है जो बीच में निली रावी देखे आपने उसमें ही थोड़ा कम लेकिन पहले और ये तीसरे नमबर वाड़ी जो निच्चे से आप देखें गटर क्वालिटी टाइट लेवटी की है और थनों की बीच में गैप भी काफी अच्छा वाजिव रेट के साथ है ये भी ये आज एक हफते की ब्याई होई हो चुकी ये साथ में कटडा है किसान ने जो बताया हैं दूसरे ब्यात वे ब्याई है बाकि कोई बाई खरी दे तीसरे ब्यात की मान करके खरी सकता है और दूद मोके पर 13 लिटर अभी तैयार है दो टैम शार टैम तसली करके देख सकते हैं 13 लिटर दूद अभी इनके फार्म पर जा करके आप दो टैम शार टैम अपने हाथों से मिलकिंग करके देखे दूद शमता इस जोटी की चोधा पलश रहेगी टाइट लेउटी की है कीमत के अगर बात करें बिना किसी किराय के बिना किसी ट्रांसपोर्टेशन के 64,000 पर कीमत रहेगी और 500 किलोमेटर के एरिये में विद ट्रांसपोर्टेशन के साथ कीमत 69,000 पर कीमत रहेगी तो आज की कीमत जो आप देखेंगे लाश्ट जो कीमत हैं 70,000 से लेकर के 77,000 तक के बीच की ये तिनो जोटी वैसे है विद ट्रांस्पोर्टेशन के साथ बिना किसी किराय के अगर खुद की गाटी है तो 5-5,000 पे तिनो बैसों के वैसे ही कम हो जाएंगे ट्रांस्पोर्टेशन के और थोड़ा बहुत मोल, भाव, मान, समान आपको वैसे भी कर दिया जाएगा बाकी अधिक जानकारी के लिए नीचे दिगे नमबर पर आप इनसे संपरक कर सकते है वटसप के थुरू या डारेक्ट कोल करके आप इनसे बात कर सकते है और जादा जानकारी पशुदन के बारे में या ट्रांस्पोर्टेशन के बारे में आप इनसे ले सकते है और आज की वीडियो आपको कैसे लगी आज का पशुदन आपको कैसे लगा ये कोमेंट करके जरूर बताए जादे शेजादी वीडियो को शेयर करे ताकि जो भी पुषुपालग भाई अच्छा पशुदन जाय जरेट पर खरीदना चाहते है उन तक यह वीडियो पहुचे और अच्छा पशुदन वो खरी सके बाकी जो भी खरीदते है और अपनी संतुष्टी करके खरीदे क्योंकि पशुदन की जो भी जिम्मेवारी जो भी गारंटी होती है वो इनके फारम तक होती है तो लेने से पहले दो टैम शा टैम दूद निकाल करके देखे पशुदन का सुभाव देखे थनों की जाचपरक करे उसके बाद पशुदन आप यहां से खरीद सकते है बाके शबी पशुदन भाईयों को वीडियो को अंतक देखने के लिए धन्यवाद जल्द ही मिलते किसी नई वीडियो के साथ तब तक कि लेसई भाईयों को राम राम